हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं आपके लिए फिर से एक नई टिप्स लेके आई हूँ। हमारे गैस के पीछे वाला टाइल्स और उसके से लगा हुआ window बहुत ज़्यादा ही गंदा हो जाता है। जब भी हम खाना बनाते हैं तो तेल के छींटे इन सारी चीज़ों पे जाके ये जमा हो जाता है और आप देख सकते हैं कि मेरे window में भी ऐसा ही हुआ है, ये कितना गंदा हो गया है। इस और ये बहुत ही ऑयल है, ये इतना आसानी से साफ भी नहीं होता है। तो ये हमारे किचन का net है, आप देख सकते हैं वो भी कितना गंदा हो गया है। मैंने आपके साथ पहले भी वीडियो शेयर किया है किचन के net को क्लीन करने का तरीका, वो आप देख सकते हैं, उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो यहाँ पे चलिए हम शुरू करते हैं साफ करना। इसके लिए मैंने कटोरी में गर्म कर लिया है पानी, उसमें मैंने आधा नींबू का रस डाल दिया है। नींबू के छिलके को हम फेंकेंगे नहीं, इसी से हम इसे रब करेंगे। गर्म पानी ही आपको यूज करना है। इसी बीच मैं इसमें डाल रही हूँ एक इनो का पैकेट। इससे cleaning बहुत ही अच्छी हो जाती है। आप उतनी ही क्वांटिटी में डालें सारी चीज़ें जितना मैं आपको क्लीन करना है। यहाँ मैं एक चम्मच इसमें सर्फ ऐड कर रही हूँ, आप कोई भी सर्फ यूज़ कर सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दें। तो अब चलिए इसे हम करेंगे क्लीन करना शुरू करते हैं। तो चलिए अब हम क्लीन करना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं गैस के पीछे वाले टाइल्स को क्लीन करेंगे, जिसमें बहुत सारे ऑयल फंसे रहते हैं और ये क्लीन भी नहीं होता है जल्दी, क्योंकि ये बहुत ही स्टिकी हो जाते हैं। तो हम नींबू लेंगे, उसमें पानी में डिप करके इसे हम सारे टाइल्स में बहुत अच्छे से रब कर देंगे। ये प्रोसेस आपको पूरे टाइल्स पे करना है और आप Switch बोर्ड को क्लीन ना करें, क्योंकि पानी जाने से ही आपको करंट लग सकता है। Switch बोर्ड को आप किस तरीके से क्लीन कर सकते हैं इसका तरीका भी मैंने अपने चैनल पे डाला है, इसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैं डाल दूंगी, आप देख सकते हैं वहां से। तो Switch बोर्ड को छोड़ के हम बाकी सारी जगह पे नींबू से और सर्फ के पानी से क्लीन कर लेंगे। अब ऊपर का पोर्शन हम क्लीन करेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा चिपचिपी है और ये इतने जल्दी आसानी से साफ होने वाली नहीं है, इसलिए मैं आपको जो तरीका बता रही हूँ इसे बहुत ही आसानी से ये क्लीन हो जाएगा। आपको जहाँ जहाँ क्लीन करना है वहाँ वहाँ आप इसे अच्छे से रब कर दें। साथ में किचन की grill भी अब मेरा बहुत गंदा हो गया है, मैंने उसे भी इसी से रब किया है। और जो हमारा मैंने पूरा अच्छे से सारे window में मैंने लगा दिया है। आप देख सकते हैं किचन के net का कितना बुरा हाल है, ये इतना आसानी से साफ नहीं होगा। और मेरा किचन का net फ्रेंड एक ही तरफ से खुलता है तो मैं सामने वाली तरफ से ही इसे क्लीन कर सकती हूँ। बैक साइड से अगर आपका खुलता है तो इससे इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब हम इसे गर्म पानी में टूथब्रश से आपको इसे रब करना है। टूथब्रश से आप इसे धीरे धीरे सारे net पे रब कर दें।
आप चाहे तो इसकी जगह कपड़ा धोने वाला अगर आपके पास ब्रश है तो उसको यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मेरे पास है तो मैं इसे यूज़ करके मैं बहुत जल्दी फटाफट ये net क्लीन हो जाएगा इससे। टूथब्रश से थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन क्लीन उससे भी हो जाएगा। लेकिन आपके पास अगर कपड़ा धोने वाला ब्रश है तो आप उसका यूज़ करें, इसे फटाफट ये साफ हो जाता है। पानी थोड़ा लगाएँ और अच्छे से इसे net को क्लीन करें। तो आप देख सकते हैं अब 10 मिनट हो गया है। 10 मिनट मैंने इसे रब करके छोड़ दिया था। तो 10 मिनट के बाद अब हम इसे स्क्रॉच ब्राइट की मदद से रब कर लेंगे और आप देखेंगे कि बहुत आसानी से साफ होना ये शुरू हो गया है। आप देख सकते हैं ये क्लीन आपको दिख रहा होगा। इसी तरीके से आप जहां जहां आपको क्लीन करना है इसे स्क्रॉच ब्राइट की मदद से रब कर लें। अब मैं इसे क्लीन कपड़े से बहुत अच्छे से पोंछ लेंगे और आप देख सकते हैं ये इसका जो कलर है वो वापस आ गया है और बहुत आसान था इसे क्लीन करना। मेहनत जो है वो हमें किचन के net क्लीन करने में ही हमें लगा है। इसी तरीके से साफ पानी से कपड़े को निचोड़ें और बहुत आराम से इसे पोंछ लें। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा हो गया है kitchen net ऊपर से नीचे और window बहुत अच्छे से साफ। आपको दिख रहा होगा कितना गंदा मैंने आपको दिखाया था, ये बहुत अच्छे से साफ हो गया है और kitchen net भी मेरा क्लीन हो गया है। ये अच्छा रिजल्ट अगर आपको चाहिए तो इसको दोनों तरफ से आपको साफ करना पड़ेगा, तब ये अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। और अब मैंने एक तरफ से ही साफ किया है, जो इतना ही साफ हुआ है ये। तो उम्मीद करती हूँ कि ये टिप्स आपके लिए यूज़फुल होगा, आप इसे यूज़ कीजिए। और अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये टिप्स पसंद आए तो लाइक करें, हमें सबस्क्राइब करें और बेल आइकन तो ज़रूर टैप करें। धन्यवाद।